नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। राजस्थान के सियासी सत्ता पर जिस तरीके से खतरा मंडराया हुआ था वो खतरा भी टलता नजर आया, लेकिन सवाल अब भी बहुत बड़ा है कि क्या राजस्थान की सत्ता पर काबिज हो पाएंगे sachin pilot, यानी कि sachin pilot को क्या सीएम पद मिल पाएगा? वसुंधरा राजे ने यहाँ पर अपने जिस, अ, प्रदर्शन की बात करी, जिस एक बड़ी रैली के, अ, चलते जिक्र किया कि सीएम और पूर्व डिप्टी सीएम आपसी जंग में व्यस्त हैं और राजस्थान की जनता त्रस्त है, लेकिन सवाल ये उठता है कि पायलट की नजरें हमेशा सीएम कुर्सी पर रहीं, राजस्थान की जनता पर रहीं, तो ये सवाल वसुंधरा राजे ने क्यों खड़ा किया? लेकिन इन सब से हटकर आज जो हमारा खास ये प्रोग्राम सेशन है, इस पर चर्चा करेंगे कि पायलट की मुख्यमंत्री पद पर ताजपोशी आखिर क्यों और कैसे? क्योंकि कैसे इसलिए सवाल आता है कि गहलोत को अगर हटाया गया, उनके विधायकों को हटाया गया, तो जानते हैं उनका गुस्सा, उनका शक्ति प्रदर्शन पहले भी देख चुके हैं, जो अभी भी भुगत रही है कांग्रेस पार्टी। और अगर sachin pilot को बैठाया जाता है तो क्यों बैठाया जाता है, ऐसी क्या खूबी है पायलट के अंदर कि उनको सीएम पद पर बैठाना चाहिए? तो इन्हीं सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारी खास सहयोगी किरण यादव, जो लगातार आप तक, आप सभी तक राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमाम राज्यों से जुड़ी सारी अपडेट पहुंचाती हैं। तो किरण, सीधा सीधा आपसे सवाल यही रहेगा कि राजस्थान की सत्ता आप देखती चली आ रही हैं, सरकार रिपीट होने के चांसेस ना के बराबर रहते हैं। जो काम वसुंधरा नहीं कर पाए, जो काम गहलोत नहीं कर पाए, वो काम पायलट खुद करने का बात कर रहे हैं कि अगर मुझे मुख्यमंत्री बना दिया गया तो मैं ये काम करके दिखाऊंगा। ये उनके शब्द नहीं, उनके मंत्रियों के शब्द थे। इसको आप किस तरीके से देखती हैं?
देखिए, आपने जैसा कि जिक्र किया कि पायलट में ऐसी क्या खूबी है जो उन्हें मुख्यमंत्री पद दिया जाना चाहिए। दीपक, मेरा सवाल, अ, तमाम दर्शकों से भी यही होगा कि क्या खूबी नहीं है। तमाम युवाओं की तरफ से यही मांग है कि अब मुख्यमंत्री पद दिया जाना चाहिए sachin pilot को। क्यों? क्योंकि देखिए, पिछली बार जो विधानसभा चुनाव हुए वो किसके चेहरे पर हुए? जैसा कि आप तमाम दर्शकों को अपनी रिपोर्ट्स के जरिए जानकारी दे रहे हैं, वो sachin pilot के चेहरे पर हुए। लेकिन तब मुख्यमंत्री पद देने की बा-, बारी आई तो किसे दिया गया? अशोक गहलोत को दिया गया। यानी कि हर बार, अ, जो sachin pilot है उनसे उनका पद छीना गया। डेप्यूटी सीएम पद पहले उनके पास था, लेकिन साल 2020 में sachin pilot ने बगावत की थी और बगावत के बाद उनका इस्तीफा ले लिया गया कांग्रेस आलाकमान की तरफ से। लेकिन एक बार फिर से ये चर्चाएं जोरों शोरों पर है कि sachin pilot को मुख्यमंत्री पद दिया जाना चाहिए। एक बार मैं 25 सितंबर की घटना का जिक्र करती हूँ। 25 सितंबर को कहा जाता है जो कहानी हुई वो पूरी लिखी थी अशोक गहलोत ने, लेकिन उस पूरी फ्रेम से बाहर रहे अशोक गहलोत और 102 विधायकों में से 92 विधायकों ने विधानसभा अध्यक्ष यानी कि सीपी जोशी को अपना इस्तीफा थमा दिया था। उन तमाम विधायकों की जो कांग्रेस आलाकमान की तरफ से जो ऑब्जर्वर भेजे गए थे उनके सामने क्या मांग थी, यानी कि अजय माकन और मल्लिकार्जुन खड़गे के सामने क्या मांग थी कि अगर अशोक गहलोत के बाद कोई मुख्यमंत्री बनता है वो स-, वो 102 विधायकों में से ही किसी एक को बनाया जाना चाहिए। यानी कि साफ है कि sachin pilot को मुख्यमंत्री पद नहीं मिलना चाहिए। देखिए, हम आपको लगातार जानकारी दे रहे हैं कि विधायकों की ये मांग थी, लेकिन अब जो अशोक गहलोत लगातार बहुमत का आंकड़ा बताते थे कि मेरे पास ज्यादा विधायक है, और sachin pilot के पास कितने हैं? सिर्फ 15 से 18 विधायक हैं। लेकिन अब वही sachin pilot जिनके पास 15 से 18 विधायक थे, अब वही पायलट क्या कर रहे हैं? जितने भी अशोक गहलोत कैंप के विधायक हैं, जितने भी मंत्री हैं, उन सबको अब अपने पाले में करने की कोशिश कर रहे हैं। हमने एक सीधा सा उदाहरण देखा था प्रताप सिंह खाचरियावास। पहले साल 2020 से पहले मैं थोड़ा सा विस्तार से जानकारी देना चाहूंगी। साल 2020 से माना जाता है कि प्रताप सिंह खाचरियावास और sachin pilot बहुत अच्छे दोस्त थे, लेकिन पायलट ने बगावत की और वैसे ही उनकी ये दूरियां बढ़ती हुई चली गई। फिर खाचरियावास कहाँ गए? अशोक गहलोत के पास गए। फिर अशोक गहलोत ने भी बगावती संकेत दिए कांग्रेस आलाकमान को 25 सितंबर को, और उसके बाद अब ये देखा जा रहा है कि खाचरियावास और sachin pilot की दोस्ती एक बार फिर से बढ़ती हुई नजर आ रही है। राजेंद्र गुढ़ा का अगर मैं जिक्र करती चलूं तो राजेंद्र गुढ़ा वो मंत्री है जो लगातार मुखर अंदाज में अपने बयान देते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर अब मुख्यमंत्री बनेगा तो वो sachin pilot ही बनेगा।
जी, लेकिन जी
देखिए, और राहुल गांधी की तरफ से सबसे पहले ये बात कही गई थी कि अगर अशोक गहलोत के बाद हम किसी को मुख्यमंत्री बनाते तो sachin pilot को, तो उसी के बाद से ही sachin pilot की उम्मीदें बढ़ती जा रही है।
लेकिन लेकिन ये सारी उम्मीदें अभी भी बिल्कुल कह सकते हैं ठंडे बस्ते में चली गई, क्योंकि पायलट को मुख्यमंत्री बनाने की अब बात उठ ही नहीं रही।
जी।
पायलट ने खुद एक बयान में साफ कहा था कि 12 महीने चुनाव को बचे, उससे पहले परिवर्तन नहीं होना चाहिए, बात sachin pilot ने खुद कही थी। तो अभी राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 के अंत में होंगे, लेकिन वो पूरा जो साल रहेगा वो साल इसलिए ज़्यादा खास रहेगा कि कोई विधायक बगावत ना कर दे, क्योंकि ऐसे ही समय होते हैं जब बड़ी बड़ी विपक्षी पार्टियां एक्टिव होती हैं और वो अपने पाले में बड़े बड़े नेताओं को लाने की कोशिश करती हैं।
जी।
और सबसे खास बात, इस बार ये त्रिकोणीय मुकाबला हो सकता है क्योंकि आम आदमी पार्टी भी यहाँ पर शिरकत करेगी।
जी।
मध्य प्रदेश में इतना शिरकत ना करे, कर्नाटक में शिरकत ना करे, लेकिन राजस्थान में जरूर करेगी, क्योंकि आम आदमी पार्टी की कोशिश रहेगी कांग्रेस की वोट बैंक काटने की, और वहां यानी कि जहां जहां कांग्रेस की सरकार है वहां पर खासकर वो अपना झाड़ू का निशान पहुंचाना चाहती है।
जी।
पायलट जैसे नेताओं को अपने साथ लाने की कोशिश करेगी।
जी।
अगर बीजेपी के साथ पायलट नहीं जाएंगे तो आम आदमी पार्टी अच्छा ऑप्शन हो सकती है, लेकिन पायलट कांग्रेस का हाथ थामे हुए केसी वेणुगोपाल ने साफ बातें कह दी हैं कि हम सब साथ हैं और साथ रहेंगे, कोई बयानबाजी करेगा तो उसको 24 घंटे के अंदर हटा देंगे। आखिर उनकी बातों पर ही हम कैसे यकीन कर ले, क्योंकि हमने जब राजस्थान का पूरा सियासी संकट सितंबर के महीने में हुआ तो कवर कर रहे थे, वेणुगोपाल के बयान की और हमारी नजरें थी, एक हफ्ता निकल गया था, दो हफ्ता निकल गया था, उनका बयान था कि 48 घंटे के अंदर नया सीएम मिल जाएगा या कोई फैसला हो जाएगा। 48 घंटे बीत गए, दो हफ्ता बीत गया, तीन हफ्ता, दो महीना बीत गया, उसके बाद केसी वेणुगोपाल पहुंचे हैं, तो कैसे यकीन कर ले कि वो 24 घंटे के अंदर फैसला कर देंगे अगर कोई बयानबाजी करता है तो? ये बहुत बड़ा सवाल है।
देख देखिए, सबसे पहले आपने जिक्र किया कि sachin pilot ने अब बयान दिया है कि वो अभी नहीं चाहते एक साल के अंदर कि सत्ता परिवर्तन हो। sachin pilot नहीं चाहते, लेकिन तमाम विधायक और तमाम जो राजस्थान की जनता है वो लगातार, हम अपने लाइव सेशन कर रहे हैं, लाइव सेशन में तमाम दर्शक हमारे साथ जुड़ते हैं, उन सभी की तरफ से लगातार मांग अभी भी यही की जा रही है। हालांकि केसी वेणुगोपाल ने कहा है कि अब ना गहलोत कैंप की तरफ से और ना ही पायलट कैंप की तरफ से कोई बयानबाजी हो। जैसा कि आपने जिक्र किया केसी वेणुगोपाल के बारे में, तो पहले केसी वेणुगोपाल ने हालांकि कहा था कि 48 घंटों में कोई बड़ा फैसला आ जाएगा, एक महीने से भी ज्यादा का वक्त बीत चुका था लेकिन कोई बड़ा फैसला नहीं आया था। अब जो केसी वेणुगोपाल ने थोड़ा बहुत यहाँ पर फैसला किया है वो सिर्फ और सिर्फ राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के लिए किया है। देखिए, माना यही जा रहा था गहलोत गुट के तमाम विधायक हैं उनके अंदर नाराजगी है, sachin pilot गुट के तमाम विधायक हैं उनके अंदर नाराजगी है और उन सभी की तरफ से यही कहा जा रहा था कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का हम विरोध करेंगे। अगर राहुल गांधी राजस्थान पहुंचते हैं तो अपने साथ कोई फैसला लेकर आए, अगर फैसला नहीं लेकर आएंगे तो विरोध विरोध किया जाएगा। गुज्जर समुदाय भी लगातार इसी तरीके से विरोध कर रहा था। तो अब ऐसे में अशोक गहलोत के सामने तमाम चुनौतियां हैं, तमाम मुश्किलें हैं कि कैसे सब कुछ ठीक करके रखना चाहिए। इसलिए गुज्जर समुदाय के जो नेता है विजय बैंसला, उनके साथ भी उन्होंने 48 घंटों तक, माफ कीजिएगा सात घंटों तक उन्होंने बातचीत की, लेकिन अभी भी वो लोग माने नहीं है। लेकिन मैं आपको बताती चलूं कि अब केसी वेणुगोपाल लगातार इसी कोशिश में है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का विरोध ना किया जाए।
जी। एक आखिरी सवाल, और ये सबसे बड़ा सवाल है हमारे इस डिबेट सेशन का, कि अगर sachin pilot को गहलोत खुद सीएम पद सौंपते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या राजस्थान की सत्ता में आप दोबारा कांग्रेस पार्टी की वापसी देख रहे हैं और उसमें sachin pilot की सीएम पद पर ताजपोशी देख रहे हैं? ये दोनों सवाल अलग अलग है कि गहलोत क्या खुद सीएम पद सौंपते हैं चुनाव से पहले, या फिर sachin pilot गहलोत के दम से ही, क्योंकि गहलोत समर्थन में है, ये बात उन्होंने साफ कर दी है, क्या गहलोत के दम से ही दो हज़ार तेईस में सीएम बनेंगे?
जी।
सीएम बनाने की सूरत में आप कैसे sachin pilot को देख रहे हैं?
देखिए, राजस्थान का रिवाज जैसे कि आप आप भी जानते हैं और तमाम दर्शक भी जानते हैं, ये है कि पाँच साल बीजेपी, पाँच साल कांग्रेस, और अभी कांग्रेस सत्ता में है, रिवाज के अनुसार अगले पाँच साल भारतीय जनता पार्टी के पास जाने चाहिए। आपने सवाल किया कि क्या अशोक गहलोत sachin pilot को मुख्यमंत्री पद सौंप सकते हैं। एक समय ऐसा था कि अशोक गहलोत ये चाहते थे कि उनके दोनों हाथों में लड्डू रहे, यानी कि कांग्रेस अध्यक्ष भी उन्हें बनाया जाना चाहिए और मुख्यमंत्री पद भी उन्हें मिलना चाहिए, लेकिन अध्यक्ष पद तो चला गया है मल्लिकार्जुन खड़गे के पास। लेकिन अब अशोक गहलोत के सामने ये चुनौती है कि कैसे अपने मुख्यमंत्री पद को अपने पास रखा जाए, क्योंकि देखिए ऐसे ही अशोक गहलोत को जादूगर या फिर बाजीगर नहीं कहा जाता है, वो अपनी रणनीतियां पहले से ही बनाकर रखते हैं और मैं बिल्कुल भी नहीं मानती कि अशोक गहलोत sachin pilot को अपना मुख्यमंत्री पद सौंपेंगे।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। उम्मीद करते हैं दर्शकों को भी वो जानकारी मिल गई होगी जो यहाँ तक आए हैं दर्शक, और ऐसी कुछ खास रिपोर्ट आप सभी तक साझा करते रहेंगे। अब शर्त यह है आप बने रहे हमारे चैनल के साथ, और आप क्या चाहते हैं sachin pilot को सीएम पद पर सचमुच बैठाया जाए तो अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।